Good morning, All India Radio और राज्यसभा के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत है। दोस्तों, आज जो मैं बात करने वाला हूँ पर्सनालिटी डेवलपमेंट, मतलब जब आप प्रीलिम्स क्लियर करोगे, मेंस क्लियर करोगे और जब आप इंटरव्यू में जाओगे तो किस तरह का व्यक्तित्व होना चाहिए। या एक बार आपने इंटरव्यू दिया, उसके बाद नहीं हुआ, दोबारा फिर से इंटरव्यू दिया तो क्या व्यक्तित्व में बदलाव आया। जैसे मेरे पास शुरुआत में कुछ बच्चे आए, फिर धीरे धीरे छः महीना में साल भर में क्या बदलाव आया, ये आपके व्यक्तित्व का मानक तय करता है। UPSC की तैयारी के दौरान आपको एक एक बिंदुओं पर ध्यान देना होगा। देखो, एक सवाल पूछूं आपसे, क्या समय बीतने के साथ पर्सनालिटी में बदलाव आता है? तो कुछ एक्सपर्ट का, कुछ लोगों का मानना है, मैंने गौर से देखा है, एक रवि कुमार सिहाग है, तीन चार बार में कंपीट किया, तो पहला बार जब इंटरव्यू दिया तो इनके बोलने का ढंग, बात करने का ढंग, चलने का ढंग, प्रतिक्रिया देने का ढंग, मुस्कुराने का ढंग, दूसरी बार जब दिया, ये सारी बातें फिर से, ये सारी बातें फिर से, सब में चेंज आया। और ये चेंज आना ज़रूरी होता है। तो कोई व्यक्ति उथला होता है या खोखला टाइप या दूसरा गंभीर, तो ये व्यक्तित्व को कैसे बदलेगा? तो इसके लिए चार मानक मेनली होते हैं। आपको मैं एक एक बात बताता हूं। कभी ऐसा हुआ है आपके साथ कि एक साल पहले किसी से भेंट हुआ, फिर दोबारा छः महीने बाद भेंट हुआ, या फिर दो साल बाद भेंट मुलाकात हुई उससे, फिर तीन तीन साल बाद मुलाकात हुई, तो आपने क्या उसमें बदलाव देखा? क्या वही बात, समय बीतने के साथ क्या क्या चेंज आया? व्यक्तित्व में गहराई प्रतीत होने से किन मानकों से आप समझोगे कितना वो व्यक्ति सिंसियर है? सिंसियर कैसे आप पता लगाओगे? देखो, लगातार पढ़ाई करने से 10 घंटे पढ़ रहे हैं, 15 घंटे पढ़ रहे हैं, एकदम जी जान लगा के पढ़ रहे हैं, आपके हॉबीज किस तरह के हैं, अपीयरेंसेस किस तरह के हैं, कैसे पता लगेगा? आप कैसे अपने आप को आंकोगे? आपको ये बातें मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जब आप किसी व्यक्ति से बातचीत कर रहे हो, जब आप किसी व्यक्ति से बातचीत कर रहे हो तो जिस विषय पर आप बात कर रहे हो उस विषय पर उसकी जानकारी, नॉलेज क्या है। जैसे गवर्नर के बारे में बात किया, या अभी इलेक्शन चल रहा है, इलेक्शन के बारे में बात कर लिया, बहुत सारे मुद्दे होते हैं, उसकी जानकारी क्या है, वो अपने अनुभव को देखते हुए उसकी प्रतिक्रिया क्या है और सुपरफिशियल क्या है।
आसान भाषा में कहूं तो सतही व्यक्ति और गहरे व्यक्ति, उथले व्यक्ति में अंतर क्या होना चाहिए या आप कैसे बदलोगे? तो मानक में सबसे पहला बिंदु जो मैं आपको बताऊं, सो जेन्युइन इंटरेस्ट। अभी इसको क्लियर करूंगा, आपको समझ में आ जाएगा। आपका देखो, जैसे कि मैं बताऊं, जब मेरे क्लास में बच्चे सुनते थे, जब मैं बोलना शुरू करता था तो एकदम शांत माहौल, शांति से सब सुन रहे हैं। तो देखो, टीचर अगर बोल रहा है और बच्चा अगर सुन रहा है, इसमें समझ रहा है, समझ रही है, तो आप एक गुड लिसनर हो कि नहीं हो? आप सुन करके, जैसे मैं फटाक से पूछा, क्वेश्चन पूछा, अच्छा बताओ तो महान्यायवादी किसमें है, तो कोई बोलेगा पचहत्तर, कोई बोलेगा चौहत्तर, कोई बोलेगा छिहत्तर, कोई बोलेगा अठहत्तर, कोई बोलेगा एक सौ तेईस। तो जिसने सही से सुना होगा, जिसका कंसंट्रेशन फुल होगा, वही जवाब दे सकता है। तो आपको इंटरेस्ट दिखाना होगा, एक्टिव लिसनर बनना होगा, सक्रिय श्रवण मतलब आपको। अब सवाल यह है कि कैसे करेंगे, तो कैसे करने के लिए तो आपको अपने आप को बदलना होगा। नहीं बदलोगे तो ये तो नहीं हो पाएगा, जेन्युइन इंटरेस्ट आप नहीं दिखा पाओगे। जो आपको कहा गुड लिसनर, पहले गुड लिसनर बनिए। दूसरी बात, संवेदनशीलता, एम्पैथेटिक संवेदनशीलता। जैसे मैं शिक्षक हूं और कोई विद्यार्थी मेरे क्लास में कोई मेरी बात गंभीर गंभीरता से सुन रहा है, देखो मेरी बात गंभीरता से सुन रहा है, एक दिन सुना, दो दिन सुना, तीन दिन सुनी, चार दिन सुनी, पांच दिन सुना, छठा दिन सुना, एक महीना सुना, छह महीना सुना, साल भर सुना, सुनी, जो भी सुना, आपने सुना, उनसे सीखा, मुझसे सीखा, या किसी भी आप क्लास में बैठे हो उनसे आपने सीखा। बात समझना मैं क्या कह रहा हूं, आपने सीखा, बहुत महत्वपूर्ण चीज है। इसे इंपैथिक होना, इंपैथिक होना कहते हैं। और आपके पास एक ऐसा भिन्न व्यक्ति आ जाता है और कुछ कह देता है, उसकी सूचना के आधार पर, अच्छा ये पॉलिटी का ये किताब पढ़ने से इसमें गलती दिया हुआ, ऐसे नहीं होगा, ना ना ज्योग्राफी ना ना एटलस फेंक दो, एटलस पढ़ने का जरूरत नहीं है। मतलब उसकी सूचना के अनुसार आपने इनकी बातों को खारिज कर दिया। तो यहां पे संवेदनशीलता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। मतलब ये बात सत्य है कि कितना पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है। देखो जब आप बहुत ज्यादा पढ़ लेते हो, जैसे मैंने एक साल मान लो किसी को पढ़ाया, दो साल मैंने पढ़ाया, जैसे दिल्ली में वगैरह में कोई पढ़ा, मतलब दो साल से नॉन स्टॉप तैयारी कर रहा है दिल्ली में कोई बंदा, या हमारे पास ही कोई साल भर पढ़ा, छह महीने पढ़ा, ठीक, सूचना का भंडार आ गया। आप इस विषय पर पर्याप्त जानकारी रखते हैं, आप इकोनॉमिक्स में जानकारी रखते हैं, आप करंट में जानकारी रखते हैं। मतलब कुछ बच्चे बच्चे ऐसे थे, देखो संवेदनशीलता कैसा था, मैं अपनी बात बता रहा हूं अपनी क्लासेस की, कि करंट में अगर कोई चीज पूछ लिया, गोवर्धन योजना कब आया, कौन से मिनिस्ट्री के अंदर था, तो सेकंड नहीं लगता था, वो पेज निकल जाता था। मतलब इतना इंपैथिक लोग थे। लेकिन ये स्टूपिड टाइप लोग। दूसरे की सूचना को लेकर, अप, दूसरे की सूचना सूचना को लेकर, इंफॉर्मेशन को लेकर हमारी बातों को खारिज कर दिया। मतलब जो टीचर आपको जितनी भी चीजें बताया उसका पर्सपेक्टिव साइड लेकर आपने अलग कर लिया, अलग कर लिया, अलग तरह से सोचने लग गए। तो संवेदनशीलता, एम्पैथेटिक होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। पर्सनालिटी तभी आपका बदलेगा। तीसरी बात, हॉबीज। मैं एक बात बताऊं, मुझसे अगर पूछोगे तो मेरा पैशन, मेरा हॉबी, मैं क्या बताऊं, मैं आठ बजे से स्टार्ट होता हूं तो चार बजे क्या, पाँच बजे क्या, मेरे, मेरा बस चले तो नौ बजे तक मैं कंटिन्यू पढ़ाता रहूं। This is my hobby. मुझे मज़ा आता है, मेरा दिल लगता है जब बच्चे सामने होते हैं, और मुझे नहीं भी आता है तो भी सोचता हूं कि मैं कैसे सिखाऊं, मैं किस तरह से सिखाऊं। अगर आज नहीं सिखा पाया तो आज मैं बोलता हूं मैं कल बेटा सिखाऊंगा, बाबू कल सिखाऊंगा, कल मैं बताऊंगा। हॉबीज़ देखो, बहुत सारे ऐसे बच्चे मिलेंगे UPSC वाले, दिन रात लगे हुए हैं ऐसे कमरे में बंद करके, दिल्ली मुखर्जी नगर या फिर आप जाओगे राजेंद्र नगर या बहुत सारे अपने पटना दिल्ली, अपने गांव में भी बहुत सारे लोग ऐसे मिले, कमरे में बंद करके एकदम कोई फोन फान नहीं, this that, एकदम लगातार लगे हुए हैं। अब देखो ये बच्चे जब इंटरव्यू के बाद बारी आती है, मान लो पीटी मेंस निकल के हो गया, तो ये तो मतलब घर का कीड़ा नहीं होता है, उस तरह का लोग होता है। तो इनके व्यक्तित्व में कैसे बदलाव आएगा? जैसे एक टीचर बता रहे थे, एक सेकंड में बता रहा हूँ कि देखो फर्स्ट सेमेस्टर में अगर कोई पढ़ाई करता है, मान लो ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में, वही ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर जैसे मेरे पास बच्चे आते थे तो शुरुआत में मतलब कुछ भी नहीं, जीरो, सॉरी मुझे बोलना पड़ता है इस तरह की चीज़ें, लेकिन जीरो। लेकिन धीरे धीरे एक दिन, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, दस दिन में, मतलब जैसे एक फोटोग्राफर है फर्स्ट ईयर में मतलब दो, दो दिन करेगा, चार दिन फोटो खींचेगा, दस दिन फोटो खींचेगा, पंद्रह दिन फोटो खींचेगा। कोई प्लेयर है, एक दिन बैट, बैट लेगा, दूसरा दिन बॉल मारेगा, तीसरा दिन बैट खेलेगा, चौथा दिन फील्डिंग करेगा, पांचवा दिन, तो छः महीने साल भर में क्या होगा, व्यक्तित्व में बदलाव आएगा, मतलब उनके रूप में चेंजिंग चेंज आएगा। यहाँ पे मैं कहना यह चाह रहा हूं, आपके पास हॉबीज होना चाहिए और उस हॉबीज पे या पैशन पे काम होना चाहिए। जैसे कुछ बच्चे पेंटिंग करते हैं, नहीं है तो आप बनाइए, आपको बनाना पड़ेगा। ये नहीं कि मोबाइल पर लेकर के टिप टाप एकदम लगे हुए हैं, हाँ जी हाँ जी कैसे हैं, कहाँ गए थे, क्या किए थे, नहीं ना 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 ना, UPSC से ऐसे भैया आप गलत रास्ते पे हैं। चौथी बात, सबसे महत्वपूर्ण जो बात है, अवॉइड सुपरफिशियल जजमेंट। पहले ही पूर्वाग्रह होता है, आप तत्काल निर्णय पर पहुंच जाते हैं, इस तरह के फैसले ले लेते हैं। जैसे हमारे कुछ बच्चों ने अचानक से, नहीं नहीं ये कोचिंग अच्छा नहीं है, छोड़ दो, छोड़ दिया, चले गए, अपने दिमाग से नई नई चीजें करने लगे। मतलब ये जो सुपरफिशियल अचानक सडनली आपने निर्णय ले लिया, मतलब जिस इंसान, जो इंसान छः महीना साल भर से काम कर रहा है और अचानक आपको महीना दो महीना में कुछ लोग ऐसे मिल गए जो आपको ऐसी चीजें पढ़ा दी, ये सुपरफिशियल बोलते हैं इसको। मतलब आप UPSC के तरीके पे, मतलब दिल्ली में जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, अचानक कोई अंकल जी आ जाए और कहे अरे नहीं तुम तो गलत पढ़ रहे हो, इस तरह से तो मेंस क्लियर ही नहीं होगा, इस तरह से इंटरव्यू होगा ही नहीं। तो इतने दिनों का जो आपका अनुभव था, छः महीने साल भर का, दो साल का, तीन साल का, वो झटके में आपका बर्बाद हो जाएगा, सुपरफिशियल।
तो आप शायद समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट आपको शुरुआत से करनी होगी। उथला व्यक्तित्व और एक गंभीर व्यक्तित्व किस तरह से होना चाहिए। घटनाएं बहुत घटती हैं, देखो, तभी जाकर के ओवरऑल आपका सकारात्मक पक्ष आपका निकलेगा। अब देखना, कभी गौर करना, एक काम करना, किसी इंटरव्यू होल्डर का जो पहले दो, दो साल, दो साल का जोड़ देखना, पिछले साल भी इंटरव्यू दिया था और पिछले साल भी इंटरव्यू था, इनके पहले साल वाले, मान लो अभी 24 चल रहा है तो 2023 में इनका, मतलब 2022 में इनका इंटरव्यू देने का तरीका किस तरह का था, किस तरह से जवाब दे रहे थे, और 24 में मतलब उसके अगले साल नेक्स्ट ईयर इन्होंने किस तरह से जवाब दिया। जैसे मैंने देखा अपने बच्चों को, पहले एकदम लिसनर थे, एकदम सुनते थे, समझते थे, सब कुछ जानते थे, लेकिन बाद में तो यहाँ गड़बड़ हो गया चीज़ें। तो अगर आप यहाँ पर नॉर्मल देखो, UPSC का मतलब होता है पैशन। UPSC को जीना सीखिए, मतलब जीना मतलब कहने का मतलब है कि मतलब सपना, देखो सपना, ड्रीम, ड्रीम बहुत लोग बहुत बहुत देखता है, लेकिन अगर तरीके से सही वे में किया जाए तो UPSC आसानी से पहुंचा जा सकता है। आपको मैं बताना ये चाह रहा हूं कि जितने भी लोग इंटरव्यू लेते हैं, व्यक्तित्व देखते हैं, गंभीरता देखते हैं, ये व्यक्ति कितने गंभीर तरीके से निर्णय लेगा। देखो, एक आदित्य पांडे करके एक लड़का है जो दुबई में कंपीट किया था, इसने कहा था कि एक टीचर ने इसे कहा था मैं तुम्हें पीटी निकाल के दे दूंगा, एकदम गारंटी ले लो। इस लड़के ने इस पे बस भरोसा कर लिया और उसका पीटी हुआ। उसके बाद उस टीचर के पास कैपेसिटी नहीं थी, उसने कहा अब मेंस तुम भैया देख लो आप। बोला सर उस लड़के का शायद rank I think Bihar Patna का ही था, 12 रैंक था आई थिंक। तो आपका मेंटोर कैसा है? अगर मेंटोर आपका सही नहीं है तो आप तो गलत दिशा में जाओगे, सिंपल सी बात है। तो 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, बहुत लंबा। देखो जब, जब गलतियां आदमी करता है ना, जैसे गांधी जी की बात हमेशा करता हूं, गांधी सीधे सीधा कहते हैं कि गलतियां करना बड़ी बात नहीं है, गलतियां होती है, सबसे होती है। ये गलतियां कोई, जैसे मैं भी अगर मैं बार बार बोलता हूँ, if I will do mistake, अगर मैं गलती करूंगा मैं एक्सेप्ट करूंगा। तो 4 बातें मैंने आपको बताई, show genuine interest, empathic, hobby, passion, avoid so. मेरा तो पैशन, मेरा, मेरा तो पैशन टीचिंग है, मुझे मज़ा आता है टीचिंग करने में। और इवन एक बार इंटरव्यू मैंने दिया था तो मैंने टीचिंग ही बोला था, बड़ा अच्छा अच्छा बात किया था मुझसे। चलिए, तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.